राम राम जी आप सबको, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको ये केबल वाला डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। एक डिज़ाइन ये छह फंदे ये केबल के हैं और चार फंदे बीच में ये उल्टे हैं। छः और चार दस फंदे का बनेगा ये। बॉर्डर बना के जो पहली सिलाई बना था, पहली सिलाई से बना के दिखाऊंगी आपको। छः सिलाई का ये डिज़ाइन बनेगा। आप इसको लेडी कार्डिगन में डाल लो, जेंट्स स्वेटर में डाल लो, कहीं भी डाल लो, सारी जगह अच्छा लगेगा। चार फंदे उल्टे, छः फंदे सीधे, तीन चार पाँच छः। अब यही छः फंदे हमने आगे बनाने हैं। चार फंदे उल्टे, पीछे धागा करके छः फंदे सीधे। आगे फिर ये दो डिजाइन हो गए यहाँ तक हमारे पूरे पूरी कोटी में। अगर हमने इस तरह बनाया तो गंदा लगेगा। ये चार फंदे उल्टे आ रहे हैं इस कोने पे, तो हमने चार फंदे इस कोने पे भी उल्टे बनाने हैं। ये चार फंदे हमने ज़्यादा डालने हैं। अब देखो दोनों कोने पे उल्टे फंदे आ गए। डिजाइन को सेट करने के लिए ये चार फंदे। अब आ गई दूसरी सिलाई, उल्टी सिलाई। उल्टी सिलाई में हमने सारे फंदे उल्टे बनाने हैं। उस पूरी कोटी में उल्टी सिलाई सारी इस तरह उतारनी है। बनाने में भी बिल्कुल आसान है और बने भी जल्दी का ये डिजाइन है, क्यों इसमें उल्टी सिलाई सारी इस तरह उतरेंगी उल्टी। अब ये दो सिलाई होगी। अब आ गई तीसरी सिलाई। अब तीसरी सिलाई में हमने किस तरह बनाना है, दो फंदे, चार फंदे उल्टे, पीछे धागा करके अब छह फंदे हैं ये, दो फंदे छोड़ देंगे पीछे। अब इन चार फंदों को हमने पलट के बनाना है। पलटना किस तरह है, पीछे वाले दो फंदे हमें आगे कर देंगे और आगे वाले फंदे दो पीछे कर देंगे। अब ये चारों फंदे हमें सीधे बना देंगे, एक दो तीन चार, और जो ये दो फंदे बच गए इनको भी सीधा बना देंगे। फिर आगे चार फंदे उल्टे, पीछे धागा करके अब जो छह फंदे हैं केबल के, दो फंदे पीछे छोड़ के इन चार फंदे को पलट के बना देंगे। दो फंदे पीछे वाले आगे कर देंगे और आगे वाले पीछे। अब इन चारों फंदों को हमें सीधा बना देंगे।
और जो दो फंदे बच गए इनको भी सीधा बना देंगे। फिर दो चार फंदे ये उल्टे। अब आ गई तीसरी चौथी सिलाई। अब चौथी सिलाई भी हम सारे फंदे उल्टे उतार देंगे। मैं जो ये केवल छः फंदे की बना रही हूँ, अगर आपने नौ की बनानी है आप नौ की बना सकते हो, इसको बड़ी भी बना सकते हो। और जो ये उल्टे फंदे चार बना रखे हैं इस जगह दो बना लो, तीन बना लो, पाँच छः कितने बना लो बीच में। आपने ये केबल दूर दूर बनानी है तो ज़्यादा फंदे रख लो, दस रख लो, पंद्रह रख लो, बारह रख लो। अब ये चौथी सिलाई भी सारे फंदे उल्टे बना दिए। अब आ गई पांचवी सिलाई। अब पांचवी सिलाई में चार फंदे ये उल्टे, पीछे धागा करके अब छह फंदे आगे केबल वाले। अब की बार हमने ये दो फंदे आगे वाले पहले बनाने हैं, पीछे वाले चार फंदे को पलटना है। पहले दो फंदे सीधे बना दिए। तीसरी सिलाई में हमने पीछे वाले दो फंदे सीधे बनाए थे। अब पांचवी सिलाई में आगे वाले दो फंदे सीधे बना के इन चार फंदों को पलटना है। इनको हमने ये पीछे वाले आगे करने हैं, आगे की साइड से और आगे वाले पीछे यूं। अब चारों फंदे ये भी सीधे बना देंगे। अब आगे चार फंदे उल्टे, पीछे धागा करके पहले दो फंदे सीधे बना देंगे और इन चार फंदों को पलटना है। अगर आपने यूं निकाल के डालने ही यूं डाल लो, वो आपकी मर्जी है, आपको किस तरह आसान लगेगा। यूं निकालने में कई बार क्या हुआ है, एक दो फंदा कई बार हर बार नहीं गिरेगा नीचे, कई बार गिर भी सका है नीचे। अगर सिलाई में डले डले निकालोगे तो नीचे गिरने के कम चांस हुए हैं। अब छठी सिलाई में भी सारे फंदे ऐसे उल्टे बना देंगे। अगर आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आए और बताने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अब ये छः सिलाई होगी, छः सिलाई का एक डिज़ाइन हो गया हमारा। देखो कितना सुंदर लग रहा है। चोटी ही बना रखी, जैसे बालों की चोटी बना कर यूं बनाया दिखाई दे रहा है।
अब देखो, अब पहली सिलाई से हम फिर शुरू कर लेंगे। चार फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे। पहली सिलाई हमारी इस तरह उतरेगी, फिर उल्टी सिलाई में सारे फंदे उल्टे बनाने हैं। यही छह सिलाई बार बार बनाएँगे तो ऐसा डिजाइन बनेगा। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।